देखिए, एक टॉपिक है, टॉपिक में कहा गया, एक metallic rod of length L, लिखो ज़रा, जिसके पास नहीं हो, लिख ले, a metallic rod of length L, is revolving, पहले त्यारी कर लिया करिए, a metallic rod of length L, is revolving, यानि पहले समझाने की कोशिद भी करते जाएं, यह एक rod है, यह metallic rod है, इसके length कितनी है, L, is revolving with an angular velocity omega, about its one end, यह एक end यह पूरी rod है, इसका एक end O हो गया, एक end A हो गया, और इसके चारो तरफ वो एक angular velocity, omega से ऐसे, revolve कर रहा है, अब आप कहेंगे, कहीं पर क्या पतला हो गया है, कहे रहा है, नहीं हो, ठीक है, और यह omega इसकी angular velocity है, कोणी वाले नहीं है भी, ठीक है, a uniform magnetic field is applied parallel to the axis of rotation, देखें, इसकी यह है ना, axis of rotation, तो uniform magnetic field is applied parallel to the, मतलब किदर है, perpendicular, invert कहे तो चाहे, outward करे दो, यह magnetic field यहाँ पर applied है, ठीक है, यह magnetic field इसमें applied है, B, एक magnetic field B applied है, parallel to the axis of rotation, find the induced EMF produced between the ends, इसके ends के बीच में एक induced EMF produced हो गया, वो बन निकालना है आपको, और resistance अगर आ रहे हैं, तो current निकालनी है, आई, इसके ends के बीच में निकालना है, ठीक है, देखें, इसके दो तरीके हैं, एक सस्ता वला तरीका हम बताएंगे, ज्यादा, आसानी से रहेगी, ठीक है, देखो, यह metallic rod जब घूम रहा था, तो आखिर induced EMF produced हो क्यों रहा है, हो रहा है, यह magnetic field में घूम रहा है, तो magnetic lines ऐसे हैं ना, ऐसे हैं ना, और तो इसमें घूमेगा, तो lines को क्या करेगा वो, यह है magnetic lines, और कोई राड ऐसे घूमाओगे, तो lines को cut करेगा ना, तो जब lines को cut करता है, तो उसमें induced EMF create होता है, अब चलने वाला दुदायत हमने आपको, जब चलता है वो, तो बवाल होता है, BVL, लेकिन रोटेट कर रहा है, तो रोटेट करने में induced EMF कैसे निकाला जाए, कैसे निकाले, EMF का formula क्या होता है, change in flux upon time, delta 5 and delta T होता है न, तो अब देखें, दो तरीके हैं, हम या तो dt time तक इसको चला दें, और हम कहेंगे rod को यहाँ पहुचा दें, या ऐसा करते हैं, कि rod को पूरा घुमा देते हैं, तो पूरा time हमको पहले से मालूम है, अब पूरा time का जब reciprocal करोगे तो frequency मिल जाएगी आपको, ठीक है, तो इन्होंने का ऐसा माल लेते हैं, कि इसका जो time period है, वो कितना है, तरीके अलग-अलग है, ध्यान रखिएगा, time period इसका हमने क्या माल लिया, capital T, ठीक है, अचा, यह जब पूरा rod rotate करेगा, तो कितना magnetic flux से cross करेगा, magnetic flux, change in flux and when rod completes one rotation, when rod completes one rotation, one rotation, जब एक rotation complete करेगा, तो total flux, total magnetic flux, कितना एक काटेगा, 5 ब्रावर क्या होता, B into A, B into A, पाई into A ने B into A, ने आप simple एक formula बने बताया करों, कि क्या होता है formula, तो formula क्या होगा, B into A, तो B तो B हो गया, और A यह जब rotate कर रहा है तो कितना area cover कर रहा है पूरा, पाई L square, यह आर बोले तो L, तो पाई L square, पहले यहां पर rod था, ठीक है, इ पूरा एक काटा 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 यह, यहां तक काट लाए है, सब को काट, रास्ते हम सबसे टकराया है, जो मिला हो, हटो, लड़ते लड़ते सब यहां तक आ गया, अब induced EMF का formula क्या होता है, induced EMF को हम capital E से लिखते हैं, तो जितना flux हुआ है, इतको हम delta 5 मालने तो delta 5 अपान, delta T, negative हम sign नहीं लगा रहे हैं, माल लीजे हम उसकी value बता रहे हैं आपको, ठीक है, delta 5 कितना हो गया, B into pi L square, और time काउं से ले रहे हैं आप, capital T, capital T, हो गया ना, अब यहां पर omega की बात कर रहे हैं ना, इसमें किस के पास omega चुपा हुआ है, time के पास omega चुपा इस diagram को बना लिया, रब कर दें, तो हम इस time period से omega निकाल लेते हैं, या omega से time period निकाल लेते हैं, तो omega परावर क्या होता है, as omega is equal to, omega is equal to, 2 pi by T, हमें किसकी जुरुत है, हमको जुरुत किसकी है, capital T की, तो T की value क्या हैगी, 2 pi by omega, यहां रख दो उठा करके, so by question 1, so by question 1, e ब्रावर कितना होगा, b, pi, l square upon, t क्या है, 2 pi by omega, pi, pi cancel, e ब्रावर क्या होगा, half, b, l square omega, यह कोई भी rod अपने axis के चार और, किसी axis के चार और, अगर वो magnetic field में घूमती है, magnetic field कैसा है, perpendicular to the axis, ने sorry, perpendicular to this rod के है, तो यतना induced EMF create होता है, note करिए, अच्छा induced EMF है, इसको capital E लिख दो या ज्यादा बहतर है, इसको आप, generally small E लिखते हैं, ने, आप लिखने कुछ भी मान सकते हैं, जब अपने कुटे को बासा बोल सकते हैं, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, तो अगर इस rod का resistance R है, तो अगर हमसे induced current बोला जाएगा, induced current, I बरावर क्या होगा, E upon R, तो E रख दीजे, यानि half omega B L square by R, तो ये induced current का formula हो गया, note करिए, अब देखे, अब आपने ये method देख लिया, अमले आपके book में कहीं topic लिखा होगा, method change हो गया, क्या कहा गया, कि rod magnetic field में घुम रहा है, और magnetic, ये rod का axis है, और ये magnetic field axis के perpendicular है, ठीक है, नहीं, axis के, ये, हाँ, ये axis है, ठीक है, ये rod है, ये rod है, rod के लंबाई कितनी है, L, हाँ, तो या तो confused क्यों कर रहे हो ही मैं कह रहा हूँ, हम, तो confused कर क्यों हो रहे हो, ये axis है नहीं, इसका, तो ये axis के paddle है, यानि कि इसके चलने के, यानि इस rod के perpendicular है, यानि magnetic field ऐसे जैसे अभी था, ठीक है, अब देखो, ये L rod है, बहुत small time में वो ऐसे गुमी, थोड़ा ज्यादा गुमा तो नहीं, dt time में, और कितने angle से गुम गई, ये d theta angle से गुम गई, rod की लंबाई, L है, ये d theta angle से गुमी, तो ये arc कितना होगा, arc is equal to, angle is equal to arc per radius, तो ये arc हो जाएगा L, d theta, तो हमको ये निकालना पड़ेगा, कि dt time लगा ना इसको, rod को यहाँ से यहाँ तक जाने में कितना time लगा, इसका नाम दे दो चाहे, OPQ, rod को dt time में कितना area cover किया, area covered by rod, area covered by rod in time dt, actually जितना rod ने area cover किया है न, उतना ही magnetic flux काटा है, तो ये रास्ते में magnetic lines पड़ती जा रही है, और वो बिल्कुल highway की तरह lines को उड़ाता भचला जा रहा है, ठीक है, तो area का formula क्या होगा, dA is equal to, तो area दो तरीके से आप निकाल सकते हैं, देखो, हम ये मान की चल रहे हैं, कि ये बहुत small length है, तो ये angle कितने degree का है, 90 degree का, दो तरीके समल लिजेगा, तो एक तो आपका half base into height हो जाएगा, half into L into L, dθ, एक तो ये तरीका हो गया, आप को एक हम तो नई मानेंगे, दूसरा तरीका बताओ, ये नहीं चलेगा, ये दो लंबाईयां है, और इसके बीच का angle, dθ है, अगर किसी triangle में, दो side दी हूँ, और उनके बीच का angle दिया हो, तो area का formula हो था, half into first side into second side, sign dθ, ये भी एक formula होता है, अगर कोई triangle आपको ऐसा दिया हुआ है, जिसमें दो side दी हूँ, उनके बीच का angle दिया हो, तो half ab sin theta इसका area होता है, अब ये ने करना प्रूफ करिए, ठीक है, ये होता है, अब चूंकि angle is very small, तो limit क्या कहती है, कि sin dθ को केवल, dθ लिसकते हैं, यह तो area आएगा, सुन्द में आगिया, तो दोनों तरीके से area निकलाया, half into l square d theta, अब आपको निकालना क्या है, induced emf, यही से start करूँगा, induced emf, इसमाल इही मान लो, क्या formula होता है, minus d theta upon dt, d5b upon dt, minus d5b upon dt, minus क्यों क्या indicate करता है, इसका direction, कि ये उस region को oppose करता है, ठीक है, तो minus बात में हम अटा देंगे, तो minus d by dt of phi क्या होगा, b a, ठीक है, phi क्या होगा, b a cos theta, theta ये बला नहीं, theta क्या लिया जाएगा, ये इसका, ये, जो आपका surface है, जो इसने बनाया, ये surface है, और ये area, है, और यही magnetic field, तो theta 0 लिया गया, तो theta के हम बात करेंगे नहीं, तो b तो बाहर कर दिया, तो आएगा d a by क्यों कर दें theta, d a by dt, d a की value हम, निकाल चुके, तो यानि कि e बराबर क्या हो जाएगा, diagram रब कर दें, ठीक है, ये diagram रब किये दे रहें, बताद दूसा भी तरीका इसका ही है, ये ज़्यादा बेहतर तरीका है, वो भी घटिया तरीका थोड़ी है, वो भी तरीका है, e is equal to, अच्छा माइनस हमने हटा दिया, ठीक है, और यहाँ लिख दो, numerically, अरे ठीक है, ये कहां कहां अंदर है, magnetic field, नार्मल बोला उन्होंने, ये थोड़ा inward outward, वो तो हमने मान लिया है, ठीक है, अच्छा देखिए, e is equal to, हम numerically लिखे जे रहे हैं, b बाहर करते हैं, और या आएगा dA by dt, dA निकाल चुके हैं, इसको dt से डिवाइट करो, तो आएगा b into half l square, और dt को कहां लिख दे हैं, d theta के नीचे, ये क्या लिखा हुआ है, d theta by dt, rate of change of angular displacement, किसीच का formula होता है, angular velocity, तो यानि कि b is equal to, half omega l square b, हो गया b, क्या लिख रहा हूँ, e बराबर, हो गया e, current आप निकाल चुक है, e बराबर, i बराबर, e upon, small e upon r, r से डिवाइट कर दो, तो b, omega l square upon, 2r, तो ये भी एक तरीका है, ये ज़्यादा अच्छा तरीका है, ठीक है, मतलब mathematically यही तरीका होना चाहिए, ये वो तरीका भी ठीक है, ठीक है,